तो जैरोंकी की दोस्तों के हाज जाल आप सभी के आशे करका आप बहुत अच्छे होंगे सवस्त होंगे आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में तो फाइनली दोस्तों जिस चीज का मैं बहुत बेसबरी से इंतिजार कर रहा था वो दिर आज का आच चुका है तो म मैं आपको दिखाना चाहूंगा टाइम कितना हो रहा है देखे सब्सक्राइब अभी जो बज रहे है देखे दो 41 का टाइम हो चुका है और बस ज्यादा तेज में बोलना नहीं चाहता क्योंकि अभी मेरे घर वाले सारे सो रहे तो डाट पड़ेगी तो और यह बागी का अ वीडियो नहीं बना पाया लेकिन कोई बात नहीं इन सब के बारे में मैं भी आपको बहुत अच्छे से बता दूंगा कहां से मैंने पर्चेस किया और कितने का पर्चेस गया है अपनी एग्जॉर की यहां पर जैगे टकी है और शेडल बैग अपने यहां पर है तो चलो ज को अब दो तो इसके अंदर मैं आपको बताना चाहरा चांगो दो कि काफी जड़ा ताइम लगा मेरको इसमें लोड करने में चोई यहां से भी मैं इसको लोड कर दियो यहां से भी से पूरा लोड कर दिया है बस इसके उपर रेंकवर लगा देता हूं रेंकवर लगाने के बाद सीधर चार बजे लिकलते हैं यहां से तो दोस्तों फाइनली अपन रेडी हो चुके और जाने के लिए बस तेयार है और जो आपके सामने इसका लुक लिकल के आ रहा देए क्या जबरदस लग रही है कितन कि को करते हैं अपन जीरो कि ट्रिप ओवन ट्रिप टो के तो दोस्तों चार बज चुके और इसका वे रिजन भी बताऊंगा आपको मतलब मेरे चार बजे क्यों जा रहा हूं मतलब मैं एक एक मिनट क्यों वेट कर रहा हूं तो चलो लिकलते हैं जै श्री राम बॉल कि चलो जै हो पर वो जै हो आप समार अपन ने सारा डाल दिया था अपन लेकल यहां से हराम से लेंगे बिल्कुल तो दोस्तों टाइटल और ठमलेल तो आपको पताई चली गया होगा देखके कि हमारी दिली तु आयुद्ध्या की राइड है और बताना चाहूंगो आपको कि कहते हम मतलब टोटल पांच बंदे जा रहे हैं जो हमारा ग्रूप है जिस मेंसे दो स्कूटी और बाधी बाइक सैंट तो टोटल जो हमारे किलोमेटर रहेगा वो रहेगा दो हजार किलोमेटर का और मतलब मेरे लाइफ का तो यह फस्ट राइड होगी इतनी लंबी वह मेरे लाइफ की फर्स राइड होगी वह इतनी लंबी तो देखते है कि एक्सपीरियंस रहता है कैसा क्या रहता है तो चलो मिलते हैं अपने दोस्त के पास दाबडी पे तो दोस्तों फाइनली अपन अपन डाबडी के पास पहुंच कई है और अपने भाई मिलेंगे वहाँ प और वाई जी और वाई जी और वाई जी अपनी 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 पले के जा रहे है और बताओ बढ़िया मेरको तो नीदी दी आई यार मतलब बंजी जाए मतलब बात नी पड़ेगा और मैंने तो ऐसे जुगार से बनाया इसको अच्छी लगी ना उदेख भाई को फसंद आगे अब लिकल रहे है अपने सैंबाई के साथ पीछे-पीछे बागी के अपने तीन बंदे मिलेंगे आगे और अपना तीन मिलेंगे पांच बंदों का हमारे ग्रूप हो जाएगा और यह राइड को इतना मस्त बनाएंगे इसको फूल इंजॉय करते हुए जाएंगे बगवान का नाम लेते हुए एक दो ना चलो साही है अरे चुवें गूम रहे हैं दोस्तों फाइनली अपने भाई लोग आ चुके है और यहां पर रोयल इंफिट के अपनी भाई खड़ी है यह अपने वाई है मौईद भाई मौईद राइटर भाई बढ़िया और यह नितेश भाई है नितेश भाई यह हमारे ग्रूप के ल यह यहां चाहम वह टृछ चुके शजटेंस द्овर देखते हमाई हुआ चलए तो अपनी डाल बहुत अच्छी ओने फॉने वाली वाली है वर हम पांच बंदे जा रहे हैं को ड़ी है और शीराम का नारा लगा तकि शिधा वर्यॉंद अबाद में भीच में देख धिक कर सकते हो कितना जोबर दस्त है तो लिखल चुके हम यहां से और सबसे पहले यार जो भी पेटल पम बिलेगा फ्यूलप करवाएंगे हम और फ्यूलप करवा के ट्रिप तो हमने जीरो कर दी थी अभी तक 33 किलो मिटर हम आ चुके हैं और यह अपना लाइन अप है पूरा का पूरा और यह मतलब लाइन अप से चले ना तो यार लोगों लोग भी बहुत अदर नोटिस करते हैं और दूसरी चीज यह कि अच्छा लगता है यार मतलब ना काफी बंदे देखेंगे यह भी तो वह भी बहुत सही लगेगा कि यहां अगले बंदे लाइन अप से जा रहे हैं और सेफ होके चलेंगे एकदम कोई रश ड्राइब नी करेंगे कोई कुछ नी करेंगे और मैं आपको भी बोलना चूंगा आप भी घर करते हो तो आप सेफ होके जलो जादा भाग आज़ोगा तो आप बिल्कुल क्लिरोड में इतन्हीं श्तिलागे तक आप जा सकते हो कोई दिक्कत नहीं है और यमना एक्सप्रेस में पहुंच गए है फाइनली और वहां पर लिखा यमना एक्सप्रेस में आपका स्वागत है तो थोड़ा सा और आगे जाएंगे आगे जाके आर देखते हैं कि ब्रेक लेंगे चाही पीएंगे यार क्योंकि एक्सप्रेस में आपका स्वागत है तो हम आगे हैं से एंटर कर गए है तो दोस्तों फाइनली अपन जेवर टॉल पर पहुंच चेके और यहां से बस सब क्रोस करेंगे और यहां पर यार बाइकों का भी टॉल कटता है टूविलर का यहां फाटक नहीं खुला भईया ट्र तो इसमें टोटल यह रा आगरा तक है और 205 रुपे 205 रुपे का इसका माउंट हुए है शीवा धावा पर हम रुके हुए हैं यहां पर इसके चाहिव अगर हमने पी लिए बस यहां से हम लिकलते हैं थोड़ा सा यहां पर ब्रेक लिए हमना थोड़ा बॉडिक और भी र इतनी किर्वी मिनी है कि इतनी फैर में काफी जादा ना किकत होने लगेगी तो बहुत बताना चाहूंगा जो यह एक्सपरस वे है यहां पर इटों की बटी इतनी है ना यह देख अब गिए देख पा रहे हो तो सारे इटों की बटी है यह कच्छी इट है तो इस पूरे अबाटि ना आपको सबसे जब ना इटों की बटी मिड़ेगी हैं आज से में भी साइस हो सकता है कि यहीं से जितनी भी इवी हम चैना यहीं से प्रक्ति पक्ति मतलब जगह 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 सप्लाई होते में अड़ा यह ही तो दोस्तों अगर एक एक्सपेस रुए पर आ गए है लखनाव वाले पर यहां का जो हमारा कटा थीन सो तीस रुबे का टोल कटा है यह देखो यह पर ची रही तीन सो तीस रुबे का कटा हुआ तो चलो कौन कहता है स्कूटी का टॉल नहीं कटता कटता है बाई हरे एक देना पड़ता है तो दोस्तों फाइनली शाम हो चुकी है और यार हम ना अभी भी लखनाव एक्सप्रेस वे पर है और भाई बस थोड़ा पांस से साथ किलोमेटर बाद जाके एक ब्रेक और लेंगे यार और जब रेक लेंगे और भाई इस राइड पर राइड पर मजा रहा है एक नमबर का और यार एक चीज और मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा जोई यमना एक्सप्रेस वे ना रोड बड़ी है रोड में कोई दिक्कत नहीं है बट क्या है ना यहां पे ना कुछ खाने की म दूरी होगा जो आप सामने टॉल देख रहे हैं वह लखनव का टॉल है और उससे पहले 500 मिटर से पहले आपको चाही बगारा पीनी है यह थोड़ा सा रेस्ट करना है तो सामने आपको देख रहे हो वह टपरी मिटेगी वह 24 गंटे चलती है वहां पर आपको बड़ी अचा है कि यह लकनव का टॉल है है खाल